सुजान पर टेरा में संचाई एवम जन स्वास्ते विभाग पानी की पाइप पिछाने हे तू नगर परशित की गलियों को उखाड रहा है आपको बता दें कि विभाग नगर परशित की अनुमती लेना भी उचित नहीं समझ रहा है जिससे साफ चाहिर हो रहा है कि इससे आम जन मानस को जुर्माना भरना पड़ता है लेकिन सिंजाई एवम जन स्वास्ते विभाग नगर परशित की अनुमती लेना उचित नहीं समझ रहा है जिससे शहर भर की गलियों में पानी की पाइप डालना हो या सीब्रिज कोनेक्शन हो ये तमाम कारे नगर परशित की नई बनी हुई टायल्स लगी हुई गलियों को तोड़ा जा रहा है आपको बता दें कि नगर परशित द्वारा नई गलियों का निर्मान किया गया था लेकिन विभाग के द्वारा नई गलियों को भी उखाट दिया गया है जिससे साफ चाहिर हो रहा है कि नगर परशित की पकी गलियों के निर्मान के लिए लाग और रुपई खर्च करती नजर आ रही है लेकिन सिंचाई एवं जन स्वास्त विभाग नगर परश्रित की अनुमती लेना भी जरूरी नहीं समझ रहा है जब इस बारे में कारेकारी अधिकारी संजे कुमार से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि शेहर में सिंचाई एवं जन स्वास्त विभाग तोरा कारे किया रहे हैं जिसके चलते सडकों को उखाड़ा जा रहा है उन्होंने बिभाग से आगरे किया है कि गली उखाडने पर इसके सूचना नगर परशित को दें ताकि टूटी हुई गलीों को रिपेर करवाय जा सके उन्होंने विभाग से आगरे किया है कि विभाग सुनिश्चित करे कि नगरपरशद में पुरानी गलियों में ही अपनी सीबरेज और पानी की पाइप डाल दें ताकि पक्की टाइल्स लगी हुई गलियों को ना उखाड ना बड़े उनके तो उनको भी उखाड़ा जा रहा है तो अब यह विभाग को लिखेंगे कि पहले पूरी प्रस्ताव न दें कि किस किस वाड़ में कौन कौन से गलियों उन्होंने उखाड नहीं है ताकि उन गलियों को यह हम निर्मान गारे ना करें और मेरा जल्सक्ती विभाग से भी इसके सूतना देनी है टाकि हम धी तिम रूप कर ने को करने क विभाग को अंधि रूप में आत्प भीज रहे हैं कि हमें अपने कारेयों जनापताइए virtus कारा है कि हम उन गलियों को पक्का ना करए ह्याँ पयबना डारी है